नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल भाइयों बहनों, देवी सज्जनों, बहुत दिनों बाद यूट्यूब पे एक और बार आपका स्वागत है। दोस्तों ये जो क्लास है ये सभी बच्चों के लिए बहुत यूजफुल होने वाली है, स्पेशली, अ, जो बच्चों ने, जो बच्चों के पास प्लस नहीं है और उन्होंने मेरे प्रीवियस क्लासेस से Sale of Goods Act पढ़ा है, उन्हें एक लेटेस्ट रिवीजन यहाँ से मिलेगी। और जिन बच्चों ने प्लस क्लास में लक्ष्य 2.0 में मेरे साथ अभी Sale of Goods Act complete किया है, उन्हें भी ये रिवीजन क्लासेस से अभी तक का जो भी हमने पढ़ा है क्लास में एक बार पूरा रिवाइज हो जाएगा। ये जो सीरीज मैं अभी स्टार्ट करने जा रहा हूँ ये कंप्लीट सीरीज रिकॉर्डेड मोड में होगी और इस सीरीज में हम लोग पूरा Sale of Goods Act revise करेंगे, लाइक फ्रॉम the scratch, मतलब कि unit 1, unit 2, unit 3 and unit 4। तो depending upon the love we will decide about future course of action, but as of now I am recording this series for you guys. So please, please, please kindly share this with all your friends and you know everyone who, who will be benefited by this, and let's start revision of the Sale of Goods Act 1930. दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम है सी Adarsh Joshi और आप लोग देख रहे हैं क्या Unacademy CA Foundation YouTube channel. दोस्तों हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं एक बार फिर Sale of Goods Act को रिवाइज करने, और इस बारी मैं आपको बता दूं हमारे टेलीग्राम चैनल्स को आप प्लीज ज्वाइन करिए, link is right in description of this video. पूरे बाहुबली परिवार की तरफ से मैं आपका जोरदार करता हूं स्वागत, और आपको एक बार याद दिला दूं कि देव्यांशा की मदद से ये जो ट्रैकर है मैं अपडेट करता जा रहा हूं और अभी तक की सारी क्लासेस के लिंक यहाँ पर अपडेटेड है। आ, रही बात दो प्लस क्लासेस की, तो हमारे पास प्लस में दो अभी लाइव बैचेस चल रही है और कुछ और बैचेस है जो अभी, अ, नेक्स्ट मंथ आने वाली है, तो आप लोग उसके लिए प्रिपेयर हो सकते हो। अ, जैसे एक चल रही है मिशन सक्सेस बैच जिसका टाइम टेबल ये रहा, जिसमें आता हूँ every Thursday, Friday, Saturday for BCR। फिर चल रहा है हमारा लक्ष्य बैच जिसका टाइम टेबल और कोर्स ये है, ये लक्ष्य बैच 1.0 का टाइम टेबल है, ये लक्ष्य 2.0 का टाइम टेबल है। मैं 2.0 में आता हूँ every Monday, Tuesday, Wednesday 3 to 5 PM। और अभी हमने इसमें इंडियन पार्टनरशिप एक्ट स्टार्ट किया है। दोस्तों अगर आप प्लस क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको ये live class, weekly test, structure course और अनलिमिटेड एक्सेस के लिए प्लस लेना होगा। और अगर आप आइकॉनिक लेंगे तो एडिशनली आपको personal, personalise guidance, guidance, study planner, study material, expert guidelines और टेस्ट एनालिसिस आपको करने देखने को मिलेंगे। प्लस के ऑप्शन है 3, 6, 12, 24 मंथ, आइकॉनिक में ऑप्शन है 6, 12, 24 मंथ, दोनों जगह C Adarsh will give you maximum possible discount. Don't forget to use that and acknowledge me and my efforts. तो गाइज अभी मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले Sale of Goods Act में हम लोग 4 यूनिट देखेंगे। यूनिट नंबर 1 एकदम बेसिक है और आज के इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि पूरा यूनिट नंबर 1 हम कंप्लीट कर लें, because exam point, point of view से ये इतना रिलेवेंट नहीं है, लेकिन जब अगर आप पूरा Sale of Goods Act पढ़ना चाहते हो तो ये बेसिक आपका बहुत स्ट्रांग होना जरूरी है। And I am very sure <clears throat> that you will not find any difficulties in this unit.
सर बेसिक में सबसे पहले इस यूनिट में हम लोग देखेंगे कि एग्रीमेंट कैसे होता है फॉर सेल ऑफ गुड्स, वो हुआ buyer, seller, transfer of property कैसी होती है, इमीडिएट और एग्रीमेंट टू सेल, गुड्स कितने प्रकार के होते हैं, एग्जिस्टिंग, फ्यूचर, कॉन्टिंजेंट, एग्जिस्टेंस में होता है, स्पेसिफिक, असर्टन, अनसर्टन, प्राइस क्या होता है, एसेंशियल्स क्या है, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। Sale of goods act is typical bargain between the buyer and seller को मैनेज uh, करने के लिए ये एक्ट बना हुआ है, दैट इज सेल को मैनेज करने के लिए एक्ट बना हुआ है, and it extends to whole of India including the state of Jammu and Kashmir. तो sale of goods act is nothing but an extension of contract act. आपको पता ही है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के कुछ सेक्शंस को निकाल कर एक नया एक्ट बनाया गया, that is sale of goods act 1930, और दो साल बाद फिर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के कुछ सेक्शंस को उठाकर एक नया एक्ट बनाया गया, that was Indian partnership act 1932। तो इस एक ही सीरीज की ये बात है। तो uh, आपको मैंने बताया भी होगा, जिन लोगों ने प्लस बैच में देखा है, अभी हम लोगों ने स्टार्ट किया है पार्टनरशिप, तो आपको बताया मैंने कहाँ से सेक्शंस उठाए हैं। तो दोस्तों, who is buyer? Buyer is a person who buys or agrees to buy, whereas seller is the person who sells or agrees to sell. दोनों इसके डेफिनेशन में आते हैं। गुड्स मतलब every kind of immovable property other than actionable claim और money in circulation and include stock, shares, growing crops, grass and things attached to or forming part of land which are agreed to be served severed before sale और under the contract of sale. तो ये बहुत अच्छे से मैंने आपको डिस्क्राइब किया हुआ। एक्शनेबल क्लेम का मतलब क्या होता है बेटा? सर एक्शनेबल क्लेम मतलब anything that can be enforced by a suit, मतलब आप केस फाइल करके अगर कुछ रिकवर कर सकते हो, दैट इज एक्शनेबल क्लेम। तो हमारे डेफिनेशन के हिसाब से एज पर इंडिया स्टॉक और शेयर्स गुड के डेफिनेशन में आते हैं, लेकिन इंग्लिश लॉ में नहीं आते। लेकिन हमको इंडियन लॉ पढ़ना है, हमारे लिए फिक्स्ड डिपॉजिट, रिसीट, सब कुछ गुड्स में टेंजिबल, इंटेंजिबल सब कुछ आ जाता है, यानी कि गुडविल, कॉपीराइट, पेटेंट, ट्रेडमार्क, ये भी गुड्स है। Stock, share, gas, steam, water, electricity, court order, they are all considered goods and can be traded as per sale of goods act. So every kind of movable property other than actionable claim and money in circulation also includes stocks and shares, growing crops, grass and things attached to or forming part of land which are agreed to be severed before the contract of sale, before sale or agreement to sale, because contract of sale or agreement to sell. बात करते हैं क्लासिफिकेशन की। तो goods are can be classified into three types: existing, future and contingent. Existing goods can be specific, ascertained and uncertain. Existing goods are those goods which are in existence at the time of contract of sale, यानी कि जे जो गुड्स सेलर के पोजीशन और कंट्रोल में है, ओन ओनरशिप में है ना। उसमें हो सकता है स्पेसिफिक गुड्स, स्पेसिफिक गुड्स मतलब goods that are agreed upon and identified at the time of contract of sale itself. For example, I want to sell this phone, is the specific goods. Then uh, if you want to talk about uh, uncertain goods, तो uncertain goods are goods which are not specifically identified or agreed upon at the time of sale. मैं आपसे बोलूँ किराना दुकान में जाकर कि मुझे दो पैकेट टाटा सॉल्ट चाहिए, उसके पास डेढ़ सौ पैकेट पड़ा हुआ है, तो कौन से दो पैकेट मैं लेना चाहता हूँ या मुझे कौन से दो पैकेट मिलेंगे ना मुझे पता ना सेलर को पता हो, तो वक्त बताएगा। This is the sale of uncertain good. Now the moment वो बंदा दो डेढ़ सौ पैकेट में से दो पैकेट अलग निकालता है, that itself, that moment itself the goods become ascertained goods, because ascertained goods are those which are identified and agreed upon after the contract of sale has been made.
मतलब ये जो आ, बोलते हैं ना, ये goods after contract of sale होने के, एग्रीमेंट टू सेल होने के बाद असर्टन होते हैं, दैट आर असर्टन गुड्स। फिर बात करते हैं आगे फ्यूचर गुड्स की। Goods which are not yet manufactured, produce और acquired by the seller are called future goods. तो हमेशा याद रखना फ्यूचर गुड्स का कभी भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल नहीं होगा, हमेशा एग्रीमेंट टू सेल ही होगा, because you can't sell something which is not in existence. ठीक इसी तरह contingent goods are also, there is also agreement to sell for contingent goods because we are not sure whether the acquisition of this goods will happen और may, may or may not happen because it depends upon certain uncertainty. So wherever the acquisition of the goods depends upon certain uncertainties, then the goods are called as contingent goods and such contract is called as contingent contract. And what happens is there is always an agreement to sell for such goods. बात करते हैं डिलीवरी की, तो डिलीवरी का मतलब होता है voluntary transfer of possession from seller to buyer, यानी कि वॉलेंटरी होना चाहिए, जबरदस्ती से नहीं होना चाहिए। बट डिलीवरी कई तरह से हो सकती है, for example actual delivery, constructive delivery, symbolic delivery. Actual delivery होता है जब फिजिकली मैं गुड्स उठाकर आपके हाथ में डाल दे दूं। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी होता है जब मेरे गुड्स किसी और के गोडाउन में पड़े और मैंने आपको जाकर बोल दिया कि सर गुड्स आपके हो गए, वहां से जाकर ले लो, और मैंने गोडाउन वाले को बोल दिया कि गुड्स मैं बेच चुका हूं, अब आपको अगर रेंट चार्ज करना है तो इस बंदे से चार्ज करो। तो गुड्स ने अपनी जगह नहीं चेंज की, लेकिन मैंने पूरा का पूरा ओनरशिप, पोजेशन और सब कुछ ट्रांसफर कर दिया टू द बायर। इसे कहते हैं constructive delivery of the goods. कभी हो सकता है आप मेरे से कार खरीदने आए, मैंने आपको कार की चाबी दे दी, आप मेरे से गुड्स खरीदने आए, मैंने आपको गोडाउन की चाबी दे दी। तो in that case also I am ultimately handing over the possession of the goods to you, because car की चाबी अब आपके पास है तो कार भी आपके पास है, गोडाउन की चाबी अगर आपके पास है तो वो भी आपके पास है। अगर मैंने गुड्स रेलवे में डाले और रेलवे रिसीट मैंने आपको बनाकर दे दी, तो अब रेलवे से गुड्स मैं भी नहीं ले सकता, आपको ही लेना पड़ेगा, बिकॉज आप अब उसके ओनर बन गए because of that document of title. So whenever tokens are used or document of title is used to transfer the handover of the goods from one seller to buyer, it is called as symbolic delivery. तीनों ही केसेस में effect is same, the goods will be said to be at the in the hands of buyer. तो एक्चुअल डिलीवरी मतलब फिजिकल डिलीवरी, सिंबॉलिक डिलीवरी का मतलब टोकन। पहले आपको कंस्ट्रक्टिव बता देता हूँ। हाँ, कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी मतलब when it is like goods कहीं by acknowledgement, delivery by acknowledgement, यानी कि गुड्स एक ही जगह पर है बट ओनरशिप चेंज हो गई और डिलीवरी हो गई। सिंबॉलिक डिलीवरी मतलब जहाँ टोकन या आप डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल यूज करते हो। तो डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल में bill of lading, railway receipt है ना, any multi modal transport document, सब कुछ इसमें आ जाएंगे। ये बहुत वाइड कंसेप्ट है। सर डिलीवरेबल स्टेट का मतलब क्या होता है? जब गुड्स इस अवस्था में आ जाए कि बायर उसको उठाकर घर ले जा सके, that is goods in deliverable state. For example मेरे झाड़ पे मैंगो लगे हैं बट वो डिलीवरेबल स्टेट में नहीं है। जब मैं मैंगो तोड़ के बॉक्स में डाल के घास के बीच में रखूंगा पैक करके, तब वो डिलीवरेबल स्टेट में और कोई भी बायर आके बॉक्स उठाकर ले जा सकता है। तो goods will be said to be in deliverable state when the buyer under the contract be bound to take the delivery of the same. Who will bear the cost of delivery putting the goods in deliverable state? ये मैंने आगे के यूनिट्स में आपको पढ़ाया है। कौन? Seller. Usually usually under the contract seller bears the cost of putting the goods into deliverable state. By contract you can change that, no problem at all. <clears throat> तो डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल में क्या क्या था? Bill of lading, dock warrant, warehouse certificate, wharfinger certificate, railway receipt, multi modal transport document, any document that warrants or that proves that whoever holds document holds the goods is called as document of title. ठीक है, and don't, don't get confused with document showing title, because document of title and document showing title are separate. Document showing title के लिए मैं आपको बोल सकता हूँ document showing title can be a share certificate, जिसमें कि merely by handing over the share certificate to any other person I can not transfer the shares, I will have to file a, uh, share transfer allotment form as well. तो mere handing over of share certificate will not result into transferring of share, लेकिन mere handling of railway receipt will result into transferring of goods. तो railway receipt document of title है, whereas share certificate is only document showing title. यानी कि ये डॉक्यूमेंट शोइंग टाइटल की खासियत ये रहती है कि ये प्रूफ करते हैं कि आप ओनर है, बट ये डॉक्यूमेंट अगर आप किसी को हैंड ओवर कर देते हो तो गुड्स उसके नहीं हो जाते, गुड्स अभी भी आपके रहते हैं, तो जब तक आप उसको लॉफुली उसके नाम पे ट्रांसफर नहीं करते। सर मर्केंटाइल एजेंट कौन होता है? Any person who is dealing with the goods, मतलब गुड्स को खरीदना, बेचना, कंसाइन करना, रेंट पे देना, यू नो प्लेज करना, बेल करना, ये सारे काम जो गुड्स के रिलेटेड जो आपके लिए जो काम करता है वो मर्केंटाइल एजेंट है। You can call him auctioneer हो सकता है, फैक्टर हो सकता है, ब्रोकर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। प्रॉपर्टी मतलब दो टाइप की प्रॉपर्टी होती है, general property, special property. General property मतलब ओनरशिप राइट्स, मैं जब चाहे गुड्स को आग लगाऊं, खा लूं, जला लूं, यूज कर लूं, मेरी मर्जी। स्पेशल प्रॉपर्टी तब होती है जब मैं गुड्स को अगर आपके पास प्लेज करके रख रहा हूँ और मैंने आपसे लोन ले लिया है, अब अगर मैं लोन रिपे नहीं कर पाया तो you get a special right और special property in the goods that you can sell those goods and recover your money, that is called a special rights. तो प्रॉपर्टी का डेफिनेशन मैंने आपको बता दिया। फिर चलते हैं इंसॉल्वेंसी। इंसॉल्वेंसी पर्सन जिसके debts, you know he is unable to pay his debts as and when they become due, whether or not he has committed any act of insolvency. Price means money consideration, quality of goods will be the state or condition in which the goods are. बात करते हैं सेल और एग्रीमेंट टू सेल, दोनों में एक सटल डिफरेंस है, जरा मैं आपको बता दूं। सेल का कॉन्ट्रैक्ट एब्सोल्यूट भी हो सकता है, कंडीशनल भी हो सकता है। जैसे अगर मैं बात करूं फ्यूचर गुड्स और कॉन्टिंजेंट गुड्स की, तो यहाँ पर एब्सोल्यूट सेल नहीं हो रहा बिकॉज अभी तक गुड्स मैन्युफैक्चर, प्रोड्यूस या एक्वायर नहीं हुए हैं या अभी तक आपके हाथ में आए नहीं है और आपको पता भी नहीं है कि मे बी आएंगे या नहीं आएंगे, बिकॉज कंटिजेंट भी हो सकता है। तो फ्यूचर गुड्स और कंटिजेंट गुड्स में आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल कर ही नहीं सकते because there is no certainty as to the goods और the goods may not even be in existence. तो ऐसे केस में हम कहते हैं that there is an agreement to sell such goods. On the other hand sometimes the goods can be specific right in front of you, तो आप उसको एब्सोल्युटली सेल कर रहे हो। For example I want to sell this glass, absolutely no questions asked, take it and go. This is absolute sale. तो sale can be absolute और conditional depending upon the parties. But when the uh, property in the goods is transferred from seller to buyer, the contract is called as contract of sale. But where the transfer of property is to take place in the future time or subject to some condition, then I will say that it is agreement to sell. तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में क्या होता है, immediately everything passes on to the buyer, but agreement to sell में क्या होता है, आप करते हो एग्रीमेंट टू सेल और उसके बाद आपको कुछ पर्टिकुलर टाइम तक रुकना पड़ता है या कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस फुलफिल होने तक रुकना पड़ता है और उसके बाद एक्चुअली ओनरशिप ट्रांसफर होती है, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो जाता होता है। फॉर एग्जाम्पल, अब स्पेसिफिक गुड्स में भी आप एग्रीमेंट टू सेल कर सकते हो। For example, I have this phone, I have to sell, I want to sell it, it's a specific good in deliverable state, but मैं आपको बोल रहा हूँ I will sell it next month. तो अभी एग्रीमेंट टू सेल आज हो गया, एक महीने तक आपको रुकना पड़ेगा, एक महीने बाद मैं आपको डिलीवर करूंगा। तो agreement to sell plus one month का time, then it will become contract of sale after one month. Say for example, I have this phone, मैंने आपको बोला कि if I if I can format it within particular time then I will sell it to you. अब यहाँ पे कंडीशन हो गई, अब ये कंडीशन हो गई, now this is an agreement to sell, but we will have to wait till the time the condition is fulfilled, and if the condition is fulfilled then I will be able to sell it to you. So agreement to sell will require time or condition which needs to be fulfilled or completed so that the agreement to sell can become contract of sale. So agreement to sell becomes a sale when the time elapses or conditions are fulfilled. Analysis में सेम बातें वापस बताई गई है, मैं आपको थोड़ा सा आगे ले आता हूँ। डेफिनेशंस आप चाहे तो पढ़ लो। Where under the contract of sale the property in the goods is transferred from seller to buyer, it is called as contract of sale. But where the transfer of the property in the goods is to take place at a future time or subject to some condition thereafter to be fulfilled, the contract will be called as agreement to sell. दोनों के एग्जाम्पल्स आपके पास है, uh, very easy. How do you convert agreement to sell into sale? By fulfilling the time or by fulfilling the conditions. Now, sir, uh, कुछ कंडीशंस हर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में होनी चाहिए, जैसे कि there should be two parties, buyer and seller, one can not purchase goods from himself. Sir subject matter of the contract should always be goods, यानी कि मूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी का यहाँ पर नहीं आएगा। सर प्राइस हमेशा मनी में चाहिए, बार्टर नहीं चलेगा, प्राइस इन काइंड नहीं चलेगा, partly in money partly in kind will do, but entirely in kind will not work. Transfer of property in the good seller to buyer के पास होनी चाहिए, भले आज हो कल हो कभी भी हो, लेकिन ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी होनी चाहिए। If there is no transfer of property, it can be bailment, but it cannot be uh, this sale. Why? Because ownership transfer नहीं हो रही, तो क्या फायदा है। और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल आप चाहे एब्सोल्यूट बनाए, आप चाहे कंडीशनल बनाए, एंटायरली अप टू यू। और अदर इसेंशियल वैलिड आइटम्स जो होते हैं कॉन्ट्रैक्ट के वो भी होने चाहिए, for example competency of parties, legality of object and consideration etcetera. तो सेल में प्रॉपर्टी इमीडिएटली पास ऑन होती है, वाइल एग्रीमेंट टू सेल में फ्यूचर डेट और फ्यूचर कंडीशन पे होती है। ये एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट होता है, यहाँ ये एग्जीक्यूटरी होता है। Seller can sue the buyer for the price, यहाँ पे aggrieved party can only sue for damages but not for the price because it's merely an agreement to sell. Subsequent loss की लाइबिलिटी यहाँ बायर की होती है बिकॉज ये कंप्लीटेड कॉन्ट्रैक्ट है, यहाँ पर सब्सिक्वेंट लॉस की लाइबिलिटी सेलर की होती है बिकॉज ये अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है।
बात करते हैं रिस्क की। Sir risk will always on buyer because ये कंप्लीटेड ट्रांजैक्शन है, बट यहाँ पर सेलर का रिस्क होता है आ, क्योंकि यहाँ पर ट्रांजैक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। यहाँ पर राइट मिलता है जस्ट इन रेम, यानी कि right against the whole world, मेरे गुड्स को मेरे से कोई नहीं छीन सकता। यहाँ पे जस्ट इन पर्सनम राइट मिलता है, यानी कि right against the only particular person जिसने आपको सेल करने का प्रॉमिस किया था। Seller can not resell the goods यहाँ पर because the goods are already been sold. एक बार बेचे हुए गुड्स आप दोबारा कैसे बेचेंगे। यहाँ पर सेलर में रीसेल द गुड्स बिकॉज अभी तक आपने पूरा सेल कंप्लीट नहीं किया। Official assignee will not be able to take over while official assignee will be acquiring control in case of insolvency of buyer. अब ध्यान से सुनना, अगर सेलर इंसॉल्वेंट हो जाता है और आपने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल किया है, क्या लिक्विडेटर जो गुड्स बेच चुका है वो वापस ला सकता है क्या? नहीं सर, आप जो लिक्विडेटर आएगा वो बेचे हुए गुड्स वापस नहीं ला सकता। लेकिन अगर ये एग्रीमेंट टू सेल होता और अभी तक सेल हुआ नहीं होता तो क्या बेचे हुए गुड्स वापस लाए जा सकते थे? यस, बिकॉज अभी तक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल फाइनलाइज नहीं हुआ है, केवल एग्रीमेंट टू सेल हुआ है। चलिए, what about buyer becomes insolvent? अगर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है और बायर इंसॉल्वेंट हो गया है तो बायर का जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल होगा, he will retain the goods, he will not send the goods back to the seller. Why? Because that buyer has already successfully purchase the goods. But अगर ये एग्रीमेंट टू सेल होता तो यहाँ पर ऑफिशियल असाइनी को वो गुड्स वापस करने पड़ते टू द सेलर. सेलर के पास राइट होता तो recover the goods, because goods की फाइनल सेल अभी तक नहीं हुई है। बात करते हैं सेल कैसे डिफरेंट है from other types of contracts. मैं बात करूं अगर हायर परचेज और सेल के बीच में, तो सेल और हायर परचेज का अल्टीमेट गोल सेल ही है, लेकिन इमीडिएटली क्या होता है ना, हायर परचेज का कंसेप्ट ऐसा है, it is hire first and purchase later. मतलब initially up till you up until you pay the last installment the goods does not belong to you. So it is simply that you are paying hiring charges, rent amount पे आप कर रहे हो। For example if you purchase a bike on hire purchase, आप हर महीने बाइक का इंस्टॉलमेंट भरते हो और आपको बाइक यूज करने मिलती है, मगर बीच में अगर आपने इंस्टॉलमेंट पे करना बंद कर दिया तो ओनर आएगा बाइक का और वो बाइक लेकर चला जाएगा। You don't become the owner in hire purchase. But what if sir if I pay all the installments? The moment you pay the last installment, that means you have paid entire amount for the bike and now you become the owner of the bike. अब आपको बाइक के साथ जो करना है करो। तो हायर परचेस का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है it is fairly different from sale. क्या होता है मैं आपको बताता हूं। हायर परचेज में आपका कॉन्ट्रैक्ट ऐसा होता है कि you will be given possession of the goods on the basis of fixed periodical installments that you will have to pay, and property will be passed on to you only after the payment of last installment. Now you will also get a right to terminate the agreement at any time before the property so passes. So sir, let's try to distinguish between the same.
सबसे पहले बात करता हूं, सेल में प्रॉपर्टी इमीडिएटली पास ऑन होती है, वेयर एज हायर परचेज में on the payment of last instalment. यहां पर position of the party is that of the owner. यहाँ पे आप सेल के केस में आप ओनर बनते हो, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बेली बनते हो और हायरर बनते हो और कुछ नहीं। यहाँ पे बायर एक बार कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होने के बाद टर्मिनेट नहीं कर सकता, बट यहाँ पे हायरर के पास ऑप्शन है to terminate the contract. Seller will take the risk of insolvency of buyer. यहाँ पे सेलर का कोई रिस्क नहीं है बिकॉज गुड्स सेलर के नाम पे वो सेलर आएगा और अपना गुड्स लेकर चला जाएगा। यहाँ पर क्योंकि आप जस्ट इन नेम राइट आपको मिलता है, buyer can pass a good title to other buyer. यहाँ पे hire purchaser can not pass on the title because आप रेंट कर रहे हो गुड्स को, ओन नहीं कर रहे हो। I can't sell rented goods. अगर मैंने आपकी बाइक रेंट पे लिया, I can't sell it, right. ठीक उसी तरह अगर मैंने कोई बाइक हायर परचेज पे ली है तो I can't sell it because I am still renting the bike. अगर मैं लास्ट इंस्टॉलमेंट पे कर दूं और उसके बाद सेल करने जाऊं then it is okay, because last instalment pay करने पे it is kind of a contract of sale. बात करते हैं, yes, can a buyer sell or resell the goods? Yes, of course he can. Can a hire purchaser resell the goods? No, he cannot. It is not in his, uh, his option till the time he pays the last installment. बात करते हैं सर बेलमेंट की। Bailment is nothing but delivery of the goods or transfer of possession of the goods from one party to another for any specific purpose under the contract, on the condition that the same goods are to be returned to the bailor or to be disposed of according to the direction of the bailor. तो दोनों के एग्जाम्पल देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं क्लोथ कपड़ा दे रहा हूँ आपको टेलर को और बोल रहा हूँ मेरे को पैंट और शर्ट बना दे, he will consume the cloth and make pant और शर्ट फॉर मी। अगर मैं अपनी बाइक दे रहा हूँ और उसको बोल रहा हूँ सर्विस सेंटर वाले को उसको रिपेयर कर दे, तो he will give me the same bike again in the repaired format. So both these cases are contract of bailment. There is no sale here. I am not selling the goods. I am merely transferring the possession of the goods for a certain particular purpose. So let's try to distinguish between sale and bailment. Sale mein there is a transfer of property, whereas in the bailment there is only transfer of possession. Property remains that of the first owner only. Return the goods, yes. Buying, अगर आप sale contract कर रहे हो तो there is no option for returning. But अगर आप बेलमेंट कर रहे हो तो of course that is mandatory for the bailee to either return the goods or consume them in accordance with the terms of the contract. Consideration, of course sale में बिना कंसिडरेशन के सेल कैसे होगा, तो फिर गिफ्ट हो जाएगा। लेकिन बेलमेंट में जरूरी नहीं है कि there will be a consideration, there can be gratuitous और non gratuitous bailment as well. Gratuitous bailment का मतलब होता है bailment done free of cost. For example, आपने आपके दोस्त को अपना पेन दिया, गाड़ी दी, बाइक दिया, मोबाइल दिया for a call, to write something, to go somewhere, that is gratuitous bailment, you are not going to charge anything for that. But वही अगर आप अपनी सर्विस किसी को देते हो, या सिर्फ एग्जांपल मैं अपनी बाइक सर्विसिंग के लिए देता हूँ, गोल्ड रिंग पॉलिशिंग के लिए देता हूँ, कपड़े का क्लोथ बनाने देता हूँ, whatever, they are non gratuitous bailment because वहां पर मुझे उसका पेमेंट करना पड़ेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होने वाला। वर्क एंड लेबर का कॉन्ट्रैक्ट इज अ।
It's nothing but contract of bailment where work and labor is involved. For example, अगर आप गोल्डस्मिथ को गोल्ड देते हो to convert them into ring, work and labor. So there again it is very different from sale, because sale में आप बेच देते हो, यहाँ पर सिर्फ आप ट्रांसफर ऑफ पोजीशन कर रहे हो and the goods will return back to you in a, uh, बोलते ना in a different form, because उसमें कुछ ना कुछ वर्क और लेबर इन्वॉल्व होगा। तो अगर आप क्लोथ और to tailor, car to repair, goldsmith gold, ये सब जो है यहाँ पर वर्क और labour involve. Sir how do you make a contract of sale? Sir law ने बोला है do whatever you want to do, I have no problem. आप, मैं आपको बताऊं, ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं, आपको एनालिसिस से बताता हूं। आपका कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल कैसा भी हो सकता है, बस उसमें ऑफर होना चाहिए, एक्सेप्टेंस होना चाहिए, डिलीवरी आप चाहे आज करो, डिलीवरी चाहे आप बाद में करो, प्राइस चाहे आप आज लो, प्राइस चाहे आप बाद में लो, डिलीवरी आज करो, प्राइस बाद में लो, प्राइस आज लो, डिलीवरी बाद में करो, प्राइस भी आज लो, डिलीवरी भी आज लो, या प्राइस भी बाद में लो, डिलीवरी भी बाद में करो, प्राइस आज लो, डिलीवरी इंस्टॉलमेंट में करो, डिलीवरी आज दो, प्राइस इंस्टॉलमेंट में लो, डिलीवरी भी इंस्टॉलमेंट, प्राइस भी इंस्टॉलमेंट, सारा का सारा जो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन होता है ना, everything is possible. You can make a contract of sale any way you want to make. It's there is no question, there is nothing stopping you from making a contract of sale as per your own wishes. Sir goods के बारे में बस याद रखना, goods can be existing, future और contingent. In a contract of sale, goods will either be existing, owned or possessed by the buyer, uh, seller, or they can be future goods, or they can even be contingent goods. And seller can even do future sale of, uh, present goods or present sale of future goods. कैसे होता है? आपके पास अगर ये मोबाइल आज है, आप इसको फ्यूचर में भी बेच सकते हो, लेकिन बाद में फ्यूचर में आपके पास कुछ, अगर आपकी गाय कल मिल्क देने वाली है, क्या वो आज आप बेच सकते हो? Yes, but it will be called agreement to sell, not cost, uh, contract of sale. But yes, future goods का आज एग्रीमेंट टू सेल हो सकता है और प्रेजेंट स्पेसिफिक गुड्स का फ्यूचर सेल भी हो सकता है। No problem at all, it's entirely up to you. Sir, what will happen if goods are perishing before contract of sale? What will happen if goods are perishing before contract of sale? For example, मेरा, मैंने अपना हॉर्स, मैं हॉर्स चला रहा था, मैं हॉर्स लेके अस्तबल में गया, हॉर्स को मैंने वो खूंटी पे लगाया और मैं अपने दोस्त से बात कर रहा था। मेरा दोस्त बोल रहा था कि यार I want to purchase your horse. हम लोग हॉर्स के बारे में नेगोशिएट कर रहे थे, तब तक वो अस्तबल में हॉर्स मर गया और बाद में हम लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट किया फॉर टेन थाउजेंड रुपीज और one lakh rupees. What will happen to the contract? The contract will be void. Why? Because the subject matter of the contract has been destroyed, perished. So there will be no contract to per se. Yeah.
तो व्हाट इफ अगर आप लोगों ने घोड़ा, घोड़े पे बैठ के जब आप आ रहे थे तभी अगर आप लोगों ने एग्रीमेंट टू सेल कर दिया होता तो that next month I will purchase this horse, और आपने बोल दिया होता okay for 1 lakh rupees you can, और आगे वाले ने हाँ बोल दिया होता, और फिर आप घोड़ा आके अस्तबल में लगा रहे होते और फिर आप साथ में चाय पीने गए और एग्रीमेंट टू सेल आपका ऑलरेडी हो चुका था और बाद में घोड़ा मरा, तो अब क्या होगा? Again the contract will be void. यार देखो मैं क्या बोल रहा हूं, एग्रीमेंट टू सेल के बाद घोड़ा मरे, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले घोड़ा मरे, the thing is that this contract will be avoided because the subject matter is destroyed. This is supervening impossibility अगर एग्रीमेंट टू सेल के बाद हो रहा है, और it will be initial impossibility अगर वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के पहले हो रहा है। सिंपल है, very simple, right? Sir what if future goods है और पेरिश हो गए? फॉर एग्जाम्पल आपके गुड्स एक फैक्ट्री में बन रहे थे, फैक्ट्री में आग लग गई और वो गुड्स बोलते ना बनने के पहले ही आधे में से ही जल के खराब हो गए और आप बन नहीं सकते हैं। इट डज नॉट मैटर अगर फ्यूचर गुड्स है, स्पेसिफिक है और वो मतलब डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, सुपरवीनिंग इम्पॉसिबिलिटी बोलेंगे, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एक गाय बच्चा दे रही थी, मैंने कह दिया कि भाई वो बच्चा जब हो जाएगा तो मैं खरीद लूंगा, अनफॉर्चुनेटली वो डेड हो गया, डेड हो गया मतलब डेथ हो गया उसकी पैदा होते होते। क्या कर सकते, फ्यूचर गुड्स थे, पैदा हो रहा था वो बच्चा, बच्चा बाय the way आपको बता दूं कि live stock is also goods, तो पैदा हो रहा था बट वो मर गया, आप क्या कर सकते हैं, फ्यूचर गुड्स है, वो एक्सपायर हो गया। This is supervening impossibility, contract becomes void, no problem at all. बात करते हैं ascertainment of price. Now price can be ascertained in many ways. Primarily it is most, most commonly it is fixed by the contract, or if it is not fixed by the contract, the method of determining the price will be fixed by the contract. For example, contract में लिखा होगा कि ये मोबाइल 50,000 का है तो फिक्स्ड है, या कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होगा कि यार 200 रुपए किलो है, अब आप कितना किलो खरीद रहे हैं उसके ऊपर रेट निकालेंगे। तो either the price will be fixed और the method of calculating the price will be fixed by the contract. Sometimes what may happen, the price is also not fixed or the method of determining price is also not fixed. In that, in those cases, what will happen that the buyer will pay a reasonable price to the seller. Now, what will be the reasonable price? It will depend upon the facts and circumstances of each and every particular case. So price can be fixed by the contract, or the manner will be fixed by the contract, or it will be determined by the course of dealing between the parties. Sometimes price is left to be decided by third parties, and when the third party decides the price, that price we take as a price of the contract. But what will happen if the third party cannot or does not make such valuation? Then what will happen? The contract will be avoided. But what if you have already received part of the goods? Then whatever you have received, you will pay a reasonable price, and whatever you have not received, that part of the contract will be cancelled. For example, मेरे पास 4 कार थी, मैं आपको बेचने वाला था at the price which is decided by Mister X. और मिस्टर, मैंने आपको 2 कार दे दी, 2 कार मेरे पास है और मिस्टर एक्स ने प्राइस डिटरमाइन करने से इनकार कर दिया।
अब आप मुझसे बची हुई दो कार मांग रहे हो, मैं आपसे मेरी दो कार वापस मांग रहा हूँ, तो झगड़ने की जरूरत नहीं है। जो दो कार आपको मैं ऑलरेडी दे चुका हूं उसका आप मुझे रीजनेबल प्राइस दीजिए, और दो जो, जो दो कार मैंने अभी तक आपको नहीं दी है वो मैं आपको नहीं दूंगा। The contract will be avoided. तो whatever you have you pay reasonable price for that, whatever you have don't have, I have not given it to you, cancel that much part of a contract. Section 10 is like एकदम सही है। But sir what if mister X is can not identify the rate और वैल्यू द कार because आपने उनको कार देखने नहीं दी। So if the third party is prevented from making valuation because of the fault of either of the seller or because of the buyer, the party at fault will be asked to pay compensation or damage to the other party. तो मैंने एक्स को कार हाथ ही लगाने नहीं दी तो वो वैल्यूएशन नहीं कर पाया, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया। तो इस केस में आप मुझसे डैमेजेस क्लेम कर सकते हैं। फिर बात करते हैं, okay we are done with chapter number 1, half an hour, very good. Let's move on to chapter number 2, that is conditions and warranties. तो सबसे पहले देखते हैं, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल करते वक्त जो सेलर होता है बहुत सारे रिप्रेजेंटेशंस करता है। फॉर एग्जांपल ये गुड्स इंपोर्टेड है ना, वो महारानी है ना जो इंग्लैंड की, वो उस गुड्स को यूज करती है। मैंने कहा मैं क्या करूँ उससे? नहीं नहीं, मैं बोल रहा हूँ अगर वो ये गुड्स यूज करती है तो क्या मैंने भी यूज करना चाहिए? ऐसा कुछ लिखा है कि इधर रूल है? ये नहीं है। तो यार ये फालतू रिप्रेजेंटेशन क्यों कर रहा है? तू मेरे को क्वालिटी ऑफ द गुड्स बताना, फिर वो क्वालिटी ऑफ द गुड्स बताता है। तो ऐसे सेल्समैन जो होते हैं वो बहुत रिप्रेजेंटेशंस करते हैं, कुछ उसमें से काम के होते हैं तो कुछ काम के नहीं होते। जो रिप्रेजेंटेशंस काम के होते हैं उन्हें स्टिपुलेशन कहा जाता है। अब स्टिपुलेशंस भी हो सकते हैं, कोई बहुत ज्यादा काम के हो तो कोई बिल्कुल नहीं। फॉर एग्जाम्पल मेरे कार का इंजन कितने सीसी का होगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन मेरे कार के अंदर एसी का स्पीड कितना रहता होगा, या इन्हें कुछ फॉर एग्जाम्पल मुझे फुट मैट फ्री मिलेगी कि नहीं मिलेगी, ये इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है लेकिन उतनी इंपॉर्टेंट भी नहीं है। तो stipulations can again be divided into two parts. A stipulation which is essential for the main purpose of the contract are called as conditions, and breach of condition will result into repudiation of contract or claiming of damages or both. बात करते हैं वारंटीज के बारे में। It is a it is a stipulation which are collateral to the main purpose of the contract and breach of which results into only claiming of damages. You can't repudiate the contract. तो अगर मेरे गाड़ी में मेरे को बोला गया था कि डेढ़ हजार सीसी का इंजन रहेगा और मुझे अगर सिर्फ हजार सीसी का इंजन मिला, I can repudiate the contract, मैं गाड़ी वापस कर दूंगा। लेकिन आपने मुझे कहा था कि आप मुझे एक फ्री यू नो एक एक फ्री अमेजॉन वाउचर देंगे हजार रुपए का, और आपने नहीं दिया। For that I can not cancel the entire car. Yes, I can deduct one thousand rupees at the time of making payment for the car, but I can't cancel the entire car. तो आपको समझना होगा what is condition and what is warranty depending upon the fact and circumstances of the case.
Now as a general rule, stipulation as to the time of payment is never of the essence, but stipulation as to delivery of the goods is always of the essence. फिर बात करते हैं, आ, ये हो गया रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन स्टिपुलेशन, मैंने आपको बता दिया definition. Condition is a stipulation essential for the main purpose of the contract, breach of which gives rise to treat the contract as repudiated. फिर warranty is a stipulation collateral to the main purpose of the contract, breach of which gives rise to claim damages but not right to reject the goods and treat the contract as repudiated. तो कंडीशंस एंड वारंटीज का डेफिनेशन हो गया। अब आता है what is the difference between the same. तो कंडीशन का भाई ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछता है। Condition are essential, warranties are collateral. Condition पे आप you can repudiate the contract, claim damage और डू बोथ। वारंटी में you can only claim damage. Breach of condition can be treated as breach of warranty, but in no circumstances can a breach of warranty be treated as breach of condition. अगर आपको याद होगा, मैंने कल ही आपको रिवाइज भी करवाया था, there are four cases, there are four situations where breach of condition is treated as breach of warranty. उसमें दो वॉलेंटरी है, दो कंपलसरी है। कौन से कौन से वॉलेंटरी है? वॉलेंटरी में sir when you yourself let go of the condition, you say to the seller don't, no need to follow the condition, और you you treat the breach of condition as warranty. For example, आपने, मैंने आपसे एक टूरिंग पर्पस की कार मांगी थी, आपने मुझे गंदी कार दी जो टूरिंग पर्पसेस के लिए नहीं है, but my family loves the car. तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि even though you have broken the condition, I am not willing to return the goods because my family likes the car, but I will charge you, I will sue for damages. तो here you are voluntarily treating the breach of condition as breach of warranty. But दो ऐसे भी केसेस है जहां कंपल्शन हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर नॉन सेवरेबल कॉन्ट्रैक्ट है, for example printing of invitation cards, मैंने आपको कुछ कार्ड्स दिए तब आपने कुछ नहीं कहा, जब मैंने पूरा प्रिंट कर दिया जो कि आप बीच में रुक नहीं सकता, तब आपको एक मिस्टेक दिख रही है उसमें, अब आप कुछ नहीं कर सकते। Why? Because it's a non severable contract and you have already accepted part of it, now you will have to accept the whole. तो सर लेकिन एटलीस्ट कुछ तो डैमेज लेंगे ना। हाँ लो ना भाई, मैंने क्या बोला, breach of condition will be treated as breach of warranty. आप डैमेजेस लो, आप कॉन्ट्रैक्ट रेपुडिएट नहीं कर सकते। कभी कभी लॉ ही एक्सक्यूज कर देता है, लॉ बोलता है कि no need to follow this. For example, मैंने आपसे वन पॉइंट वन मैक्रॉन का uh, या से फॉर एग्जाम्पल पॉइंट टू मैक्रॉन का मैंने आपसे ये मांगा था कैरी बैग, गवर्नमेंट ने बोल दिया वन मैक्रॉन के नीचे का कैरी बैग इलीगल है, मिनिमम वन मैक्रॉन का लेना पड़ेगा। तो अब आपने पॉइंट टू के जगह वन मैक्रॉन का दे दिया और उसकी वजह से रेट बढ़ गए, तो क्या मैं कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता हूँ? नहीं, because you were only following government regulations. तो when the when the conditions is excused by law, buyer can not repudiate the contract. So these are the cases where the conditions will be treated as warranty.
ठीक है, when buyer waives the performance, buyer elects to treat the breach of condition as breach of warranty, non severable contract, part has been accepted और excused by law. ये चार केसेस यहाँ पर आते हैं, दो वॉलेंटरी है, दो कंपलसरी। देख लेना, मैं आगे बढ़ता हूँ। बात करते हैं express and implied conditions and warranties की। सर सारे कंडीशंस जो होते हैं या सारे वारंटीज जो होते हैं वो आइदर आप एक्सप्रेसली अपने कॉन्ट्रैक्ट में लिख के रखते हो या इंप्लाइडली आपके कॉन्ट्रैक्ट में होता है। अब एक्सप्रेस का तो टेंशन नहीं है, because whatever you want to put it as an express words you can put it in the contract and they will be there. But what are implied warranties and implied conditions, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये आपको लिखना नहीं पड़ता, बोलना नहीं पड़ता, बट हर कॉन्ट्रैक्ट में आप अज्यूम करते हो that it is there. Let's take a look at some implied conditions. Implied conditions में आता है condition as to title, condition as to description, sale by sample, sale by sample as well as description, condition as to wholesomeness and condi-, uh, con-, condition as to merchantability. Sir, condition as to title कहता है कि seller must have a right to sell the goods. Whenever I am purchasing a goods, I am assuming that the seller has a right to sell the goods, or if it is an agreement to sell, seller will have a right to sell the goods when the, uh, transfer of property is due. तो अगर ऐसा नहीं है, इन दैट केस आपने मेरा, मेरे साथ धोखा किया and I will repudiate the contract and claim damages. Next बात करते हैं sir condition as to sale by description. अगर मैंने आपसे बोला मुझे 100% रिफाइंड कोकोनट ऑयल चाहिए और आपने मुझे coconut oil mix with hemp oil दे दिया, तो ये तो गलत है ना भाई, you are not following the description. मैंने आपसे कोकोनट ऑयल मांगा था, आप मल्टीपल दो चार ऑयल मिक्स करके ऑयल दे रहे हो, so that goods does not match the description. Law कहता है that if you contract to sell peas you can not compel the buyer to take beans. Simple बात है। तो अगर आपके bulk is not corresponding with the description, the buyer has a right to repudiate the contract and also claim damages. तो आपको लेकिन इसमें समझना पड़ेगा डिस्क्रिप्शन बोले तो क्या, डिस्क्रिप्शन अपने मन से नहीं आता। डिस्क्रिप्शन जैसे Egyptian cotton, Java sugar, Sheffield, ये आपको ये कोई क्लास और डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स होते हैं जो आइडेंटिफाई होता है, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन ऐसे आइडेंटिफाई होता है, जैसे jute of this particular bailment, specific steel of a particular dimension, ये स्पेसिफिक गुड्स होते हैं बाय डिस्क्रिप्शन। सर कभी कभी गुड्स सैंपल से बिकते हैं, आप दुकानों में जाते हैं, सैंपल कल देखते हो और सैंपल अपने पास लेकर आप घर आते हो और गुड्स ऑर्डर करते हो, तो वहां पर कुछ इंप्लाइड कंडीशंस होती है। पहला तीन इंप्लाइड कंडीशन है। सबसे पहला, the bulk should correspond with the sample. जो मैंने ऑर्डर किया है सैंपल जो मेरे को आपने दिखाया था वही आपको मेरे घर भेजना पड़ेगा। आप मुझे एक क्वालिटी का शुगर दिखाओगे और दूसरे क्वालिटी का भेजोगे तो I will repudiate the contract, I will cancel the contract. एक और बात, जब आप मेरे घर पे डिलीवरी के लिए आ रहे हो, मुझे रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दो कि मैं चेक कर लूं that what you are delivering and what I have ordered is exactly the same.
अगर आप मुझे रीजनेबल अपॉर्चुनिटी नहीं देंगे तो I can repudiate the contract and you will have to take the goods back. सबसे important, even if the sample matches the description but the goods should be of merchantable quality, मतलब they should be free from any defect rendering them unmerchantable. ठीक है, सो अगर आप मेरे पास गुड्स लेकर आए, सेम गुड्स लेकर आए, लेकिन मैंने जो वीट बोला था वही वीट लाया, सेम क्वालिटी, लेकिन पूरा भीगा हुआ लाया, तो वो च-, वो गेहूं जो भीग चुका है वो सड़ गया है भाई, अब वो खराब है, अब वो मर्चेंटेबल क्वालिटी का नहीं है। मैंने आपसे, अ, से फॉर एग्जांपल दिनशा कंपनी का दूध मांगा था, आप दिनशा कंपनी का लाए लेकिन फटा हुआ दूध लाए, that is goods are not merchantable, hence I can repudiate the contract. फिर आता है sale by sample as well as description. कभी कभी आप sample as well as description दोनों से परचेस करते हो, तो goods should match both sample as well as description. अगर एक भी चीज मैच नहीं हुई, मतलब सैंपल से मैच नहीं हुआ या डिस्क्रिप्शन से मैच नहीं हुआ, तो buyer gets the right to repudiate the contract and claim damages. Sir what about quality and fitness? देखो भाई, as per section 16 sub section 1, caveat emptor applies. There is no implied condition as to quality or fitness of the goods sold for any particular purpose. It is entirely up to the buyer to decide whether the goods that he is buying are fit for his use or not. You cannot compel the seller, or you cannot, like, seller is not liable to, you know, uh, tell you every, every embarrassing facts about the goods. Seller अपना काम करने के लिए आया है, सेल करने के लिए. It is up to the buyer to determine whether the goods are fit for his use or not. हाँ, एक एक्सेप्शन है. अगर आप बायर है और आपने सेलर को, you had made known your reason for purchase of goods to the seller, you have 100% relied upon the skill and judgment and talent of the seller, and seller in his ordinary course of business is usually dealing in those goods, then you can hold seller liable. For example, मैंने दादाजी के दांत याद करना, मैं दादाजी के दांत लगवाने के लिए गया था डेंटिस्ट के पास, उन्होंने कहा पूरा दांत का नया सेट खरीदना पड़ेगा। मैंने कहा ओके आप माप ले लो। डेंटिस्ट ने माप लिया, उसी ने कंपनी का ऑर्डर प्लेस किया, उसी के पास ऑर्डर आया, उसी ने मेरे दादा के दांत में दांत, मुंह में दांत लगा दिया और वो बार बार निकल जा रहा था, लूज निकला। Now, whose problem is this? Being a customer, being a patient, क्या ये हमारा गलती था या ये डॉक्टर की तरफ से कैलकुलेशन एरर है? सर डॉक्टर की तरफ से। तो मतलब वो एक्सपर्ट है, मैंने उसको अपना रीजन और पर्पस बताया, मैं उसके टैलेंट और स्किल पे डिपेंडेंट था, और वो यूजुअली दांत, वो डेंटिस्ट है, वो दांतों का ही काम करता है। इतना होने के बावजूद उसने अगर गलत दांत दिए है तो इसका मतलब he is responsible and not the buyer. यहाँ पे केविएट एम्प्टर का एक्सेप्शन लग जाता है, एक्सेप्शन नंबर 1, तो यहाँ पे मैंने आपको पढ़ा। उसमें तीन कंडीशन है, आपको अपना रीजन ऑफ परचेज बताना पड़ेगा, आपको सेलर के टैलेंट और स्किल पे डिपेंड करना पड़ेगा, और सेलर यूजुअली उस बिजनेस में होना चाहिए। अगर ये तीनों कंडीशन फुलफिल होती है then you can claim the amount from the seller. बात करते हैं सर इसके बाद मर्चेंटेबिलिटी की। मैंने अमेजॉन से क्रॉकरी सेट मंगाया, पूरे क्रॉकरी टूटे फूटे आए, शुड आई एक्सेप्ट इट? मैंने अपने दूध वाले को बोला था हर दिन सुबह दूध देना, वो हर दिन सुबह आके फटा हुआ दूध रख के जाता है, शुड आई एक्सेप्ट इट?
मैंने अमेजोन से हॉर्न मंगाया था, हॉर्न पूरा टूट के आया मेरे पास, should I accept it? Sir goods जो होता है ना वो मर्चेंटेबल क्वालिटी की होनी चाहिए। अब मर्चेंटेबिलिटी ना ये कोई लॉ में नहीं डिफाइन किया, ये कॉमन सेंस बताता है। मर्चेंटेबिलिटी का मतलब ये होता है कि a buyer और any buyer from the market if he is ready and willing to purchase the goods by their description, then I can say that the goods are of merchantable quality. अब अगर मेरे, मैंने आपसे दूध खरीदा, दूध आपने मुझे फटा हुआ दिया, मैं खरीदूंगा क्या? अगर आप मेरे को दूध मेरे सामने गिन रहे हो पूरा फटा हुआ है, पूरा उसमें लम्प्स है, आई विल से भाई ये दूध थोड़ी ना है, फट गया है तो पनीर बना जाए इसका, I will not purchase because that good is not merchantable quality. Correct, सीधी बात है। तो अगर मैं आपसे फॉर एग्जांपल बनानास खरीदना है, पूरे काले सड़े एकदम पिलपिले से है, will I purchase? No, because they are not merchantable quality. तो अगर मैंने आपसे बनानास खरीदे ऑनलाइन और आपने पूरे सड़े हुए बनानास लाकर रख दिए, मैं अगर मार्केट में बनाना लेकर जाऊंगा, no one is, I repeat, no one is going to give me even a single penny for that. That clearly means that goods are not merchantable quality. Then condition as to wholesomeness. This is the last condition. It applies only with respect to food item. Condition as to wholesomeness का मतलब होता है कि गुड्स, अगर आप ईटेबल्स का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो, प्रोविजंस का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो, तो जो ईटेबल्स है उसमें जो प्रोटीन, जो न्यूट्रिएंट्स, जो विटामिन्स, जो सब उसके अंदर कंटेंट होना चाहिए वो उसमें होना चाहिए। अगर मैं आपसे मिल्क खरीद रहा हूँ, आप मुझे व्हाइट कलर का कलर पेंट दे रहे हो जो इतना अडल्ट्रेटेड है कि उसमें मिल्क का कोई गुण ही नहीं है, ना विटामिन है, ना प्रोटीन है, ना कैल्शियम है, ना फॉस्फोरस है, कुछ भी नहीं है, तो मैं उसको मिल्क नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा your goods are not wholesome and I will repudiate the contract. सीधी बात, I will repudiate the contract. तो अगर आप गुड्स या फूड आइटम बेच रहे हो, खरीद रहे हो, तो उसके अंदर जो कंटेंट है, जो नेचुरल उसका कंटेंट है, वो उसमें होना चाहिए। सर इस तरह से कुछ इंप्लाइड वारंटीज भी ज़्यादा नहीं है, चार पांच ही हम देख लेते हैं। इंप्लाइड वारंटीज ये क्या रहता है ना, ये भी जैसे इंप्लाइड कंडीशन ब्रीच हुई तो आप हर जगह रेपुटेशन हो रहा था। Implied warranty is also read along with the entire contract, and if you want to exclude them, you'll have to expressly exclude them by an agreement. Implied warranties are also read along with the contract. They are read into every contract. So implied warranty are of following types. पहला, warranty as to undisturbed possession of the goods, warranty as to non-existence of encumbrances, disclosures of the dangerous natures of goods, and warranty as to quality or fitness of by usage of trade. बात करते हैं warranty as to undisturbed possession. मैंने आपसे लैपटॉप लिया था, वो थोड़ा ख़राब था, तो मैंने उसको सर्विस सेंटर में दिया और उसको मैं पूरी तरह से रिपेयर करके आया। बाद में पता चला that you had no right to sell the laptop, तो मेरा तो नुकसान हो गया। एक तो मैं चलो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर भी सकता हूँ, सब बात है, लेकिन व्हाट अबाउट दैट प्राइस और cost that I have incurred to repair the laptop? Sir that amount being, because you are not getting undisturbed possession, that amount can be claimed as a damage. तो ठीक है, वो कंडीशन एज टू टाइटल में I will be able to repudiate the contract, but warranty as to undisturbed possession के चक्कर में मैं यहाँ पे उसका डैमेजेस भी क्लेम कर सकता हूँ।
What about warranty to non existence of encumbrances? Sir आपने मुझे कार बेच-, बेची बिना बताए कि कार आपने ऑलरेडी किसी के पास प्लेज कर रखी है, गिरवी रखी है, मुझे बताया नहीं। मैं कार खरीद रहा हूँ, उसके बाद वो आ रहा है बंदा और मेरे को बोल रहा है कि अरे क्या बात कर रहे हो, गलत है ये, मेरे, मेरे पास प्लेज्ड है ये कार। अब मुझे उसको पैसा देना पड़ रहा है जो कार मैंने आपसे खरीदी वो कार छुड़वाने का। तो whatever I am paying to that person I will recover it from you. Warranty as to quality और fitness by usage of trade. अब क्या होता है ना, अगर मैं बात करता हूँ यूजेज ऑफ ट्रेड, अब मेरा पूरे इंडिया का, पूरे वर्ल्ड का एक केजी का एक लिमिट फिक्स है, वेट फिक्स है। मेरा एक केजी और आपका एक केजी समान होना चाहिए, करेक्ट। अगर मैं आपसे एक किलो सामान मांग रहा हूँ और आप अपने इसमें एक किलो गिन के मुझे दे रहे हो, लेकिन जब मैं अपने तराजू में देख रहा हूँ तो वो सिर्फ 500 ग्राम 600 ग्राम है, इसका मतलब आप चीटिंग कर रहे हो। I can take action against you, I can claim damages. मैं आपसे एक्सेल टी शर्ट मांग रहा हूँ, ठीक है, और आप इतना छोटा सा दे रहे हो जो बाहर कंपनीज में स्मॉल और मीडियम के साइज में मिलता है, या मैं आपसे मीडियम और स्मॉल मांग रहा हूँ, आप इतना बड़ा दे रहे हो कि वो बाहर दूसरे कंपनीज एक्सेल बोलते हैं उसको। तो आप इंडस्ट्री स्टैंडर्ड फॉलो नहीं कर रहे, ये आपका प्रॉब्लम है। मैं अगर आपसे 11 नंबर का जूते मांग रहा हूँ, आप मुझे ऐसा जूता भेज रहे हो जो शायद 6 नंबर वालों को भी ना आए, तो ये आपके इंडस्ट्री स्टैंडर्ड को ना फॉलो करना ये आपकी मिस्टेक है, बायर की मिस्टेक नहीं है। So buyer will be able to claim the damages, he can you know ask you to change the same. Then disclosure of dangerous nature of goods. Sir, it is extremely important for the seller to disclose if the goods are of dangerous nature to the buyer that, uh, क्या क्या रिस्क गुड्स के साथ इन्वॉल्व है। आप देखेंगे हर एक डीओ पे, हार्पिक पे, फ्लोर क्लीनर पे, uh, uh, मच्छर के मैट पे, हर जगह वार्निंग्स लिखी होती है कि keep out out of the reach of childrens, आंखों में मत जाने दो, don't consume, keep it in store, store it in cool dry place, avoid flames, inflammable है, डीओ पे लिखा होता है ना इनफ्लेमेबल। तो ये सारी वार्निंग्स उनको देना मैंडेटरी है, बिकॉज अगर वो वार्निंग्स नहीं देते और गुड्स की वजह से कस्टमर को कुछ नुकसान हो जाता है तो वो सारा जो डैमेज है वो भरने का जिम्मेदारी कंपनी का हो जाता है, because disclosing the dangerous nature of goods is mandatory by law. So this were implied warranties. So implied conditions, implied warranties मैंने आपको बता दिया। अब मैं आता हूं केविएट एम्प्टर के ऊपर। केविएट एम्प्टर कहता है let the buyer be aware. Law कहता है that when the seller is trying to sell the goods, he is in no way liable to tell you negative points about the goods. He will, he is not liable to disclose the defects. He will only say good things. It is up to the buyer to decide whether the goods are perfect for his need or not. ठीक है, अगर buyer, buyer cannot hold seller liable for poor choices made by him. It is entirely up to the uh, buyer to decide the goods are perfect or not for him. Because मेरे को कोई चीज अच्छी लग सकती है, आपको नहीं लगेगी, आपके लिए वो नहीं, तो फिर क्या करें।
So law section 16 कहता है that subject to the provisions of this act and the law for timing in force, there is no implied warranty or condition as to quality or fitness for any particular purpose of goods supplied under the contract of sale. The following are the conditions that must be satisfied. पहला, अगर बायर ने सेलर को अपना पर्पस बताया है और buyer has 100% relied upon the skill and judgment of the seller और seller usual course of business में वो डिस्क्रिप्शन के गुड्स पे काम करता है, then the law of caveat emptor does not apply. Then caveat emptor का डज नॉट अप्लाई. यहां पर एक्स, ये फर्स्ट एक्सेप्शन है केवेट एम्प्टर का, यहाँ केवेट एम्प्टर अप्लाई नहीं होगा, बाकी हर जगह केवेट एम्प्टर अप्लाई होता है। तो there are so many exceptions, वो तो एक बताया, उसके अलावा कुछ एक्सेप्शन है। For example fitness as to quality और यूज, ठीक है। अगर आपको बायर खुद बता रहा है, आपके ऊपर डिपेंडेंट है और आप वो काम करते हो और फिर भी आपने गलत गुड्स अगर बता दिया, आप केवेट एम्प्टर के अंदर बच नहीं सकते, आपको बायर को कंपेंसेट करना पड़ेगा। जो प्रीस्ट वर्सेस लास्ट में हुआ था, मैं वो हॉट वाटर बॉटल खरीदने गया, ठीक है, हॉट वाटर बॉटल बोल के खरीद के लाया और जब उसमें गर्म पानी भरा तो बॉटल फट गई और उसकी वजह से इंजुरी हो गई। Who was supposed to pay for that injury? The seller. Why? Because hot water bottle in its name itself, it suggests that the bottle should be capable of holding hot water. If it is not doing the main one purpose for which it is made, then it is the problem of the seller and buyer may hold seller liable. Bombay Burma Trading Company versus Aga Mohammed, मैंने आपको बोला था ये रेलवे स्लीपर्स वाला है। अब अगर मैं आपसे रेलवे स्लीपर्स मांग रहा हूं तो आप एक बड़ा लकड़ा, एक छोटा लकड़ा, एक जाड़ा, एक पतला नहीं दे सकते। जो रेलवे को लकड़ियां लगती है वो exact same size, same width, same length की लगती है। आप बड़ा छोटा पतला मोटा दोगे तो ट्रेन ऐसा ऐसा झुक झुक करेगी, भाई पागल हो क्या, ट्रेन इतने सारे लोग जान का खतरा है। I will not accept such timber because it is common sense. अगर आप, हाँ मैं मानता हूं, चलो हाँ, गुड्स अगर कोई पेटेंट या ब्रांड नेम के अंडर आप खरीद रहे हो, आपने सेलर पे इस पे डिपेंडेंट नहीं हो आप, then what I am saying, मैं मैं फिर caveat emptor will apply, let the buyer be aware. क्यों? क्योंकि आप सेलर को पूछ के गए थे क्या गुड्स खरीदने। मैं अगर आपको जाके बोलता हूं कि मुझे एक मेरिट का सीविंग मशीन चाहिए, तो मैंने सेलर के मैंने सेलर को डायरेक्ट बोल दिया मेरे को ये प्रोडक्ट चाहिए, ना मैंने सेलर को अपना यूजेज बताया, ना मैंने सेलर को पूछा कि आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट है, ना मैं सेलर के भरोसे पे गुड्स परचेस करके लाया, मैं ब्रांड पे भरोसा करके गुड्स परचेस लेकर के आया हूं। यहां पर केवेट एम्प्टर अप्लाई होता है and sellers are not liable if the goods are not perfect for your use. तो मैं अगर आईफोन 11 जाके मार्केट से लेकर आता हूं खरीद करके, आईफोन 11 चाहिए, ठीक है, और अगर मुझे फोन बाद में पसंद नहीं आता है, I can not do anything, मुझे वो यूज करना ही पड़ेगा।
कभी कभी होता है ना, गुड्स डिस्क्रिप्शन से आप बेचते हैं, वेस्ट सिल्क है ना, जावा शुगर। अगर आपने डिस्क्रिप्शन से गुड्स खरीदा है और गुड्स अगर डिस्क्रिप्शन से मैच नहीं हो रहे, अगर नहीं हो रहे, then the seller will be responsible. Why? It's a breach of implied condition, man. Caveat emptor cannot apply. Goods अगर मर्चेंटेबल क्वालिटी के ही नहीं है तो केवेट एम्प्टर can not apply. मैंने आपसे दूध मांगा, आपने फटा हुआ दूध दिया, केवेट एम्प्टर अप्लाई नहीं हो सकता। Let the buyer be aware. क्या मैं दूध का पैकेट फाड़ के पी के देखूं टाइम पे, फिर डिलीवरी लूं, फिर आप वापस ले लोगे गुड्स? तो यार मर्चेंटेबल क्वालिटी तो कॉमन सेंस है। मैंने अगर आपसे अमेज़न से क्रॉकरी मंगाई, मैं क्रॉकरी एक्सेप्ट करने रेडी हूं ना, broken crockery why will I accept? That goods are not merchantable. अगर सेल बाय सैंपल है, सैंपल और बल्क मैच नहीं हो रहा, I have a right to cancel the contract, caveat emptor does not apply. Sample as well as description से परचेस किया, इट शुड मैच बोथ। अगर एक भी फुलफिल नहीं हुआ, I will return the goods, caveat emptor does not apply. अगर आपकी कंपनी ट्रेड यूजेज फॉलो नहीं करती, आपका एक्सेल दूसरों का एक्सेल अलग है, आपका दस नंबर दूसरों का दस नंबर अलग है, आपका वेस्ट साइज दूसरों का वेस्ट साइज अलग है, तो वो आपका प्रॉब्लम है, हमारा नहीं है। I will cancel the contract. Correct. So these are exceptions to the law of caveat emptor. One of the biggest exception is concealment of defect as a fraud. अगर सेलर ने जानबूझकर with the guilty mind fraud किया है, यानी कि कंसीलमेंट ऑफ डिफेक्ट किया है, then he can not take protection of caveat emptor. मैं फ्रॉड करके ये नहीं कह सकता कि अरे आपको तो आंखें थी ना, आप देख लेना चाहिए था। अरे तू फ्रॉड करेगा, तू जहां पर एप्पल में छेद है वहां स्टिकर चिपकाएगा, हम क्या एक एक स्टिकर निकाल के देखेंगे? तो तू फ्रॉड कर रहा है ना, तू रिस्पॉन्सिबल है। फ्रॉड के लिए बायर रिस्पॉन्सिबल नहीं। हाँ, अगर वो इजीली बाय इन्वेस्टिगेशन पता चल जाने वाला डिफेक्ट था और मैंने ओवरलुकिंग किया, then buyer is responsible, otherwise seller will be held responsible. तो आई थिंक दो यूनिट हमारे आज के इसमें हो चुके हैं इस वीडियो के अंदर। आई थिंक आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट टाइम जब हम मिलेंगे तो यूनिट नंबर थ्री एंड उसके बाद यूनिट नंबर फोर का रिवीजन हम लोग कर लेंगे। रिवीजन सीरीज कैसी लग रही है, is it too fast too slow, covering हो रहा है, सब याद आ रहा है नहीं आ रहा है, सब कुछ मुझे ज़रूर बताइएगा। लाइव चैट में मैं हूँ या ना हूँ, ये वीडियो लाइव हो ना हो, ये आपके लिए एक्सट्रीमली यूजफुल वीडियो है और मैं सजेस्ट करता हूँ every student should watch such videos. Thank you so much. Don't forget to buy plus, इसमें आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। आइकॉनिक में एक्स्ट्रा ये सारे बेनिफिट्स भी आपके लिए अवेलेबल है। आपको करना क्या है, बस जाना है, प्लस सेलेक्ट करना है। सी आदर्श कोड यूज़ करोगे तो मुझे रिकग्निशन मिलेगा, एक्नॉलेजमेंट मिलेगा, मेरे एफर्ट्स को रिजल्ट मिलेंगे। एंड ऑल्सो कॉम्बो प्लान्स भी ऐसे चेकआउट आप कर सकते हो। Don't forget to tag us at hashtag Bahubali team. Thank you so very much for always being so supportive. Don't forget to like, comment, share and subscribe, and let me know how the video was. और अगर आप सारे एक्ट्स के ऐसे छोटे छोटे रिवीजन वीडियोस देखना चाहते हो तो ज़रूर हमें बताएं, हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो कमेंट सेक्शन में आग लगा दो, लाइक्स कर दो और बहुत सारे मुझे इन्फॉर्म कर दो, तो मैं ऐसे वीडियो और लाता रहूँगा। Thank you so much, bye bye, see you.